बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला की रहमत, करम और शुक्र के साथ आज की video को शुरू करते हैं। अच्छा, तो ये बहुत रिक्वेस्टेड video है। मेरी पिछली video आपको बहुत पसंद आई और आप लोगों ने उस video को बहुत प्यार दिया, इसके लिए शुक्रिया। जिन्होंने अब तक वो video नहीं देखी तो उस video का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आज की video बहुत इंटरेस्टिंग है, इसलिए बगैर स्किप किए देखना, वरना आपको समझ नहीं आएगा कि अपना diet plan किस तरह बनाना है। अगर आपने ये पूरी video बगैर स्किप किए देख ली और समझ ली तो आप अपना डाइट चार्ट खुद बना सकते हो। तो चलिए टाइम ज़ाया नहीं करते, video को शुरू करते हैं। अच्छा, तो पहले आप food ग्रुप्स को समझ लें कि कौन-कौन से food ग्रुप्स हैं। प्रोटीन, कार्ब्स, फैट, विटामिन। ये समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि सबको नहीं मालूम होता कि कार्ब्स क्या है, प्रोटीन क्या है वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इसको समझना पहले ज़रूरी है। अच्छा, मैं बस बेसिक समझाऊंगी क्योंकि इतना समझना ही काफ़ी है। डिटेल में अगर आपको समझाऊंगी तो आप सब कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये खाने के ग्रुप चार हैं। पहला प्रोटीन, जिसमें गोश्त, मछली, अंडे, दालें वगैरह आती हैं। ये मैं बेसिक चीज़ें बता रही हूँ जो हम ज़्यादातर रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद विटामिन और फैट्स आते हैं, जिसमें फल, सब्जियां और चिकनाई वगैरह आती हैं। फिर कार्ब्स आते हैं, इसमें गंदम की बनी चीज़ें होती हैं जैसे मैदा, आटा, चावल, ब्रेड वगैरह। मुझे उम्मीद है कि इतना आपको समझ आया होगा। अगर मैं चाहती तो बस अपनी खाने की रूटीन बता सकती थी, लेकिन मैं ये सब इसलिए आपको समझा रही हूँ ताकि आप खुद अपना डाइट चार्ट बना सकें। video के एंड में मैं अपना डाइट चार्ट भी शेयर करूँगी, तो video को एंड तक देखना। और एक बात बताती चलूँ कि हम इस डाइट में कैलोरीज़ को नहीं काउंट करेंगे। इसकी वजह यह है कि आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। एक एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप अभी दो रोटियां खाते हैं और portion control में आप इसकी जब क्वांटिटी को कम करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी कैलोरी कम हो जाएगी, क्योंकि जब हम अपना वज़न कम करते हैं तो हमें अपनी जो डेली कैलोरीज होती हैं उसमें से कम खाना खाना होता है। इसकी एग्जांपल ऐसी है जैसे एक शख्स अगर 2000 कैलोरी ले रहा है तो इसको अपना वज़न कम करने के लिए अपनी कैलोरीज़ को कम करना पड़ता है। मैं अपनी डाइट में कोशिश करती थी कि मैं 1200 से ज़्यादा कैलोरीज़ ना लूँ। अब ये कैसे पता चलेगा कि आपको एक दिन में कितनी कैलोरीज़ लेनी? तो इसका सॉल्यूशन ये है कि आपको गूगल पर कैलोरी कैलकुलेटर के नाम से एक वेबसाइट मिलेगी, उस पर आपको जाना है। उसमें आपसे वो पूछेगा आपकी हाइट, एज वगैरह, आपने वो सब लिखना है। उसके बाद आपको वो कैलकुलेट करके बता देगा कि आपको वज़न कम करने के लिए कितनी कैलोरीज़ चाहिए और मेंटेन करने के लिए कितनी कैलोरीज़ चाहिए। तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको एक दिन में कितनी कैलोरीज़ लेनी है। I hope आपको इतना समझ आ गया होगा। मैं इस video में कुछ portion control के चार्ट्स को शेयर कर रही हूँ। इसमें हर food के आगे एक साइज़ लिखा है कि आपने कितना खाना है एक दिन में।
जैसे यहाँ मैंने प्रोटीन में लिखा है अंडे आप दो खा सकते हैं, एक टाइम में दो अंडे। इसी तरह दालें वगैरह कितने ग्राम लेनी है, डेयरी कितना लेना है, एक दिन में कितना पोर्शन साइज़ लेना है और एक वक्त में कितनी आपने लेनी है क्वांटिटी, ये सब लिखा हुआ है। पूरे दिन में आपने कितने पोर्शंस लेने हैं और एक टाइम पे एक ही पोर्शन लेना है, ये डिटेल में आपको लिखा हुआ है। आप समझ कर अपना diet plan खुद बना सकते हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ मैंने प्रोटीन का लिखा है, डेयरी का लिखा है, फैट्स का लिखा है, विटामिन्स का लिखा है और कार्ब्स का लिखा है। हर फूड ग्रुप के आगे उसका पोर्शन साइज़ लिखा है और एक दिन में आपने कितने मील्स में लेना है ये सब आपको नीचे डिटेल में लिखा हुआ है। इसको आपको समझ कर अपना डाइट चार्ट बनाना है कि आपने एक वक्त में क्या खाना है और क्या नहीं खाना। लेकिन वीडियो के एंड में मैं आपको अपना भी बताऊंगी कि मैंने किस तरह मैनेज किया था। उम्मीद है आपको ये सब समझ आ गया होगा। अब बात करती हूँ अपने डाइट चार्ट की। तो जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि मैं सिक्सटीन टू एट वाला रूल फॉलो कर रही हूँ, यानी आठ घंटे खाना और सोलह घंटे कुछ नहीं खाना। तो आठ घंटों में मैं सिर्फ अपने दो मेन मील्स लेती थी, यानी लंच और डिनर। लंच में मैं अपना जो डेली हमारे घर में पकता था वही खाती थी, लेकिन पोर्शन साइज़ में, पोर्शन साइज़ की क्वांटिटी मैंने आपको चार्ट में बताई है, उस हिसाब से मैं अपनी रूटीन में शामिल करती थी। जो भी पकता था उसको पोर्शन साइज़ में लेती थी और उसके साथ प्लेट भर के सब्जियां ज़रूर खाती थी। और यही चीज़ मैं अपने डिनर में भी करती थी। सेम जो मैंने दोपहर में खाया वही मैंने रात में खाया, लेकिन सब्जियां ज़रूर खानी है और खाना खाने से आधा घंटा पहले आपने एक या दो ग्लास पानी पीना है, क्योंकि पानी पीने से आपको भूख कम लगती है और आपका पेट भी भर जाता है। जब मैं फास्ट अपना खोलती थी बारह बजे, तो उस वक्त मैं अपना कोई एक फ्रूट खाती थी पोर्शन साइज़ में, जितना मैंने आपको पीछे बताया है चार्ट में, उसी हिसाब से मैं कोई भी फ्रूट ले लेती थी। हर रोज़ डिफरेंट फ्रूट या कोई वेजिटेबल ले लेती थी जो मेरे पास अवेलेबल होती थी। कहने का मकसद कि जब आप फास्ट अपना ओपन करेंगे तो आपने कोई हल्की चीज़ खानी है, एकदम से आपने रोटी चावल नहीं खाने, वरना आपके मैदे में दर्द हो सकता है, क्योंकि इतनी देर तक आप भूखे रहते हैं। तो आपको लाइट चीज़ से ही खोलना है, जैसे कोई फल खा लें या कोई सब्ज़ी खा लें या कोई भी आप हल्की फुल्की चीज़ खा लें। उसके बाद अगर मुझे शाम में भूख लगती थी तो मैं चाय पी लेती थी। दूध कितना लेना है आपको बता दिया है। उसके साथ मैं कोई भी हल्की फुल्की चीज़ ले लेती थी जिसमें कैलोरीज़ कम होती हैं। कैलोरीज़ का चार्ट आपको बता दिया है, उस हिसाब से आप कुछ भी खा सकते हैं। कभी मैं पॉपकॉर्न खा लेती थी, कभी मैं कुछ खा लेती थी, कभी मैं अंडा खा लेती थी। अगर मैंने सुबह अंडा एक लिया है तो मैं जो अपना दूसरा अंडा था वो शाम में खा लेती थी। तो इस तरह प्रोटीन का एक पोर्शन होता है, ठीक है। टोटल आपने पूरे दिन में दो या तीन पोर्शन लेने होते हैं। जो फूड ग्रुप्स मैंने आपको बताया है, इसका मतलब ये नहीं कि आपने वो सारे ही खाने हैं एक दिन में, इस तरह नहीं।
जो आपके पास अवेलेबल है आपने उसको उस साइज़ में खाना होता है। I hope आपको समझ आ गया हो। मुझसे जितना हो सक रहा है मैं आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। अगर फिर भी समझ नहीं आ रहा तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। कहने का मकसद है कि ये जो चार फूड ग्रुप्स हैं उनमें से आपने हर चीज़ खानी है, लेकिन पोर्शन साइज़ में, तो इससे आपका वेट कम होगा इंशाल्लाह। मेरा हुआ है, ज़रूरी नहीं है कि अगर मैंने एक महीने में दस किलो कम किया है तो आपका भी दस किलो ही कम होगा। ये आपकी बॉडी पर होता है कि वो कितनी तेज़ी से वज़न कम करती है। हो सकता है आपका चार किलो कम हो, हो सकता है आपका आठ किलो कम हो, हो सकता है आपका दस किलो कम हो। मेरी बॉडी ने दस किलो कम किया था एक महीने में, तो मुझे दो महीने में मेरा बीस किलो कम हुआ था। और अगर आपकी कोई मेडिसिन चल रही है या आप कोई मेडिकल आपको इशू है तो प्लीज़ आप अपने डॉक्टर से पहले मशवरा करें। किसी भी डाइट को शुरू करने से पहले कोई भी डाइट ऐसे ही शुरू मत कर दीजिएगा, पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें। तो उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। I hope आपको सब समझ आ गया हो। इस तरह आप अपना कोई भी diet plan बना सकते हैं ख़ुद से, अगर आपको इन चीज़ों की समझ आ जाए। तो उम्मीद करती हूँ आपको video अच्छी लगी हो। video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी नेक्स्ट video का नोटिफिकेशन मिल सके। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट video में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।